राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। चलिए रोज़ रोज़ का वही दाल चावल, आलू की सब्ज़ी, कचौरी, पकौड़ी, पराठे खाते खाते बोर से हो चुके हैं। कल गई थी मैं मार्केट और मार्केट से लेके आई थी pav bhaji. तो काफ़ी दिन से मेरा भी मन कर रहा था और बच्चे भी बोल रहे थे कि मम्मी pav bhaji बनाई ना बहुत दिन हो चुके हैं, करीब एक साल के जितना हो चुका है, तो pav bhaji बना के दे दो। मैंने सोचा इससे पहले बच्चे बाहर खाने के लिए बोले, घर में ही बना देती हूँ। यहाँ पर सभी सब्जियाँ मैंने जमा कर ली है। मार्केट गई थी तो सारी सब्जियाँ लेके आ गई थी थोड़ी थोड़ी। कुछ सब्जियाँ मैंने यहाँ पे कट कर ली है और कुछ सब्जियाँ ऐसी रख ली है जो कि साथ ही साथ ही कट हो जाएँगी। पानी का बहुत बड़ा इशू हो रहा है। सर्दी इतनी ज़्यादा है कि अगर सिंक में बर्तन पड़े रहते हैं ना, साफ़ करने होते हैं, तो इंतज़ार करती रहती हूँ लाइट आने का कि नॉर्मल ताज़े पानी में साफ़ कर लूँगी। आज ना लाइट ख़राब हो रही थी, सुबह से लाइट नहीं आई और पानी बिल्कुल चिल्ड हो रहा है, तो सब्जियाँ भी धोने की हिम्मत नहीं पड़ रही है सही पूछिए तो। तो मैंने ना एक पतीले में खूब सारा गर्म पानी कर लिया है, तो ये सब्जी भी मैं यहीं पे धो लेती हूँ। सब्जी मैंने काट के रख ली थी, बस धोने का <laughs> इंतज़ार कर रही थी। सर्दी इतनी ज़्यादा है कि हाथ ना कटे जा रहे हैं ठंडे पानी में जैसे डालते हैं। तो दो जगह मैंने यहाँ पर पानी ले लिया था, दो तीन बार पानी में अच्छे से वैसे धो लिया है ना। सब्जी पहले से भी धुली हुई थी, वैसे कभी आप बोलने लगो दीदी आपने तो केवल ये दो पानी में ही धोई है, सारी सब्जियाँ ना पहले से ही धुली हुई थी, फिर भी मैंने इनको एक दो बार अच्छे से धो लिया है। सब्जियों में मैंने लिए हैं यहाँ पर गोभी, शिमला मिर्ची, लाल वाली जो अचार की मिर्च नहीं होती मोटे वाली वो, और हरी मिर्च, अदरक लिया है, मटर ली है, गाजर ली है, आलू ले ली है और टमाटर काट ली है। मेरा प्लान यहाँ पर मूली डालने का भी था, फिर मैंने सोचा चलिए मूली ना रहने देती हूँ, बहुत सारी सब्जियाँ हो चुकी हैं। आप pav bhaji जो बनती है ना उसमें अपनी पसंद की ना कोई भी सब्जी डाल सकते हैं, या फिर इनमें से अगर कोई सब्जी आपके पास ना हो तो उसको स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो सभी सब्जी को मैंने तैयार करके रख लिया है। हरी मिर्च को नहीं काटा है और अदरक को नहीं काटा है, इसको बाद में काट लेंगे। सारी कटी हुई सब्जियाँ जैसे कि टमाटर हैं, आलू हैं, गाजर हैं, गोभी हैं, शिमला मिर्च हैं और ये हमारी लाल वाली मोटे वाली मिर्च है जो अचार वाली आती है, और यहाँ पर ले ली है मैंने मटर, ठीक है ना। तो सारी चीज़ें यहाँ पे डाल दी है। इसमें डाल दिया है करीब एक पाव या ढाई सौ एम एल के जितना पानी, ठीक है ना। तो हमें सब्जियों को पकाना है। मैं इसको बहुत सिंपल वे में बना रही हूँ, ज़्यादा ऑयली नहीं बनाऊंगी। सर्दियाँ तो चली रही है और बच्चों का जो है ना मतलब खेल कूद इतना ज़्यादा होता नहीं है, और ऑयल ज़्यादा हो गया तो फिर ना डाइजेस्ट होने में भी खाना परेशान करता है, तो इसलिए बहुत ही कम मिर्च मसालों से बनाऊंगी। यहाँ पर एक छोटा चम्मच की जितना हल्दी डाल दिया टेस्ट के हिसाब से, या एक छोटा चम्मच की जितना नमक भी डाल दिया है। कुकर का ढक्कन लगा दिया है और इसमें हाई फ्लेम पर दो तीन सीटी लगा लेते हैं, या फिर जब तक हमारी सब्जी अच्छे से पक ना जाए, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा अदरक काट लिया है, साथ में हरी मिर्च भी काट ली है। मैं चाह रही थी कि अदरक को भी काट के ही डाल दूँ, बट मैंने सोचा अगर इसके चंक्स थोड़ा सा बच्चों के मतलब दांतों के नीचे आएंगे ना तो बच्चे फिर नाक मुँह से चिढ़ाते हैं। तो बारीक बारीक मैंने हरी मिर्च काट ली है और साथ में अदरक भी काट लिया है।
दो तीन सीटी लगा दी थी हाई फ्लेम पर और पूरा प्रेशर निकलने दिया है। सारी सब्ज़ी ना अच्छे से सॉफ्ट हो रही है, देखिए ना। तो सब्ज़ी ना अच्छे से सॉफ्ट हो जानी चाहिए, pav bhaji में ना तभी मज़ा आता है। अच्छे से इनको मैश कर देना है। थोड़ा सा मैश मैं यहाँ पे कर देती हूँ, थोड़ा सा मैश आगे चल के कर देंगे। तो मैश करने से क्या है ना, सब्ज़ी की थिकनेस का पता लग जाता है पहले ही, ठीक है ना। कहीं पानी डाल के मुझे पहले ही ना पकानी पड़ जाए और भी। तो ये बिल्कुल परफेक्ट हो रही थी, मतलब जैसी मैं चाह रही थी। कढ़ाई रख दी है, गैस को ऑन कर दिया है और यहाँ पे हम डालेंगे तेल। तो मैं यहाँ पर सरसों का तेल ले रही हूँ और ये तेल पक्का हुआ है। एक चम्मच के जितना मैंने यहाँ पर घी डाल दिया है। थोड़ा सा जैसे ये गर्म होता है ना, यहाँ पे हम डाल देते हैं एक छोटा चम्मच के जितना जीरा और आधा छोटा चम्मच के जितना सरसों के दाने भी डाल देंगे। वैसे तो यहाँ पे बटर डाला जाता है और जहाँ से मैं pav bhaji लेके आई थी तो मेरे हस्बैंड बोल भी रहे थे कि यहीं से बटर ले लो, बट पता नहीं क्यों बाहर की चीज़ें खाने का ना मन सा कुछ कम कर रहा है। बहुत ही कम लेके आ रही हूँ, मतलब ना के बराबर। मैंने सोचा नहीं घर पे होता है मक्खन और घी वगैरह, हम तो उसी से ही बना लेंगे। बहुत अच्छा रिजल्ट आता है ऐसे भी। जैसे ही थोड़े से चटक गए थे ना हमारा जीरा और सरसों, मैंने यहाँ पर ये अदरक और हरी मिर्च भी डाल दी थी। उनको थोड़ा सा ही कुछ सेकंड के लिए भून लिया था। उसके बाद मैंने डाल दिया यहाँ पर थोड़ी सी कसूरी मेथी, क्रश करके डालिएगा, या आधा चम्मच के जितना कसूरी मेथी मैंने डाल दिया। मेजरमेंट में इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आप मांगते हो मेजरमेंट। हमें खाना बनाते बनाते इतना एक्सपीरियंस हो चुका है कि अंदाजन भी डाल देते हैं, पता लग जाता है कि इतना डल चुका है। आज मेरे पास ना देगी मिर्च पाउडर ख़त्म हो रहा था, तो मैंने यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मंगा लिया था। इसको हम खाते नहीं हैं, बट मजबूरी में ना डालना पड़ता है, तो थोड़ा सा ना वो डाल दिया है ताकि इसमें ना हल्का सा कलर भी आ सके। मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर नहीं डालूंगी। और जैसे ही डाल दिया ना, गैस के फ्लेम को लो कर देते हैं, हल्का सा उसको भून लेते हैं और साथ में यहाँ पर ये pav bhaji यानी कि जो हमारी सब्जी तैयार हुई थी ना, इसको डाल देते हैं। थिकनेस देखिए आप इसकी, क्या मस्त हमारी ये सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। मैं ना इसको क्वांटिटी में थोड़ी सी ज़्यादा बना रही हूँ क्योंकि टाइम हो रहा है, मतलब नाश्ते के बाद और खाने से पहले ये खाई जाएगी, ठीक है ना। तो मेरा पूरा दिन ना फिर खाना बनाने में ही निकल जाता है, चूल्हे को पकड़े पकड़े निकल जाता है। मैंने सोचा थोड़ी सी ना ज़्यादा बना लेती हूँ तो दोपहर में खाने में ना यही काम आ जाएगी। थोड़ा सा मैंने इसको फिर से पोटैटो मैशर से मैश कर लिया है और देखिए यहाँ पर जो हमारी सब्जी है ना, इसको चलाते चलाते ही पक के तैयार हो चुकी है। इसको अलग से ज़्यादा देर के लिए पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। थोड़ी सी अगर आपको थिकनेस गाढ़ी लगे तो थोड़ा सा गर्म पानी डाल लीजिएगा और इसको लगातार चलाते रहिएगा कम से कम बस एक मिनट के लिए, और आपकी सब्जी तैयार हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर सब्जी हमारी तैयार हो चुकी है। लास्ट में हम डाल देते हैं यहाँ पर ये pav bhaji मसाला। आप सभी बोलते हो दीदी pav bhaji मसाले में लहसुन प्याज होता है, तो इसकी वीडियो मैंने अपलोड कर दी है। ये जो मसाला है ना बिना लहसुन प्याज वाला है, स्पेशली मंगाया है, ऑनलाइन परचेज़ किया है यानी कि, तो ये बिना लहसुन प्याज वाला pav bhaji मसाला है। बट मैं आपको एक बात बता देती हूँ, ये वो स्वाद नहीं दे रहा है जो एमडीएच का मसाला देता है, इतना परफेक्ट नहीं है। ऐसा भी हो सकता है कि हमारे वो मुँह लगा हुआ है, ये थोड़ा सा ना टाइम लेगा, ठीक है। तो वो मैंने यहाँ पे डाल दिया था दो चम्मच के जितना, साथ में ना एक चम्मच के जितना घी और भी डाल दिया था। बाद में डाल दिया मैंने ये कटा हुआ हरा धनिया और थोड़ा सा नींबू का रस डाल दिया है। जैसे नींबू का रस जाएगा ना तो जो हमारी सब्जी है इसका टेक्सचर और भी ज़्यादा निखर के आएगा, यानी खाने में ना ज़्यादा टेस्टी लगेगी, हल्का सा ना खट्टापन आएगा ना। तो चलिए ये हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। एक छोटो सी कढ़ाई में निकाल देते हैं। ये कढ़ाई मैंने अभी परचेज़ की है, बहुत ही प्यारी सी लग रही है देखने में, आपको कढ़ाई लग रही है लेकिन ये जैसे छोटी छोटी कटोरियाँ नहीं होती है, बस साइज में इतनी ही बड़ी है, थाली में ना आसानी से एडजस्ट हो जाती है। पाव लेके आ गई हूँ, ठीक है ना। तो देख लीजिए अगर आपको पसंद है कि आप बटर में ही बनाना पसंद करते हो तो आप बाज़ार से बटर भी ला सकते हो, मैं तो इसको घी में ही बना रही हूँ। दरअसल मैंने सोचा था कि मैं घर का जो मक्खन होता है ना उसमें बनाऊंगी, उसमें ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। और मेरे पास दही भी रखी थी बनी हुई, मैंने मतलब मक्खन निकाला तो उसमें ना देर लग रही थी, मक्खन अच्छे से निकला नहीं था। मैंने सोचा चलिए नहीं निकल रहा है तो ना निकलो, मैं तो घी में बना लूँगी, हमें तो खाना है, कौन सा किसी और को खिलाना है। थोड़ा सा घी डाल के थोड़ा सा pav bhaji मसाला डाल दिया था। और जो ये पाव है ना इसको बीच में से कट करके हल्का सा ना जैसे दो हिस्सों में कर लेते हैं, थोड़ा सा तवे पे यानी मसाले में इसको भी रगड़ सा देते हैं और फिर बंद करके ना इसको सेक देते हैं। फिर मैंने सोचा दो तीन अलग अलग कितनी देर लगेगी सेकने में, खाने की तो वैसे ही जल्दी हो रही है और काम की भी जल्दी हो रही है। तो मैंने क्या किया था, धीरे धीरे करके छः के छः पाव ना मैंने इसी तवे पे एक ही साथ सेक लिए थे। यहाँ पे आपको चार नज़र आ रहे हैं और ये जो दो है ना इनको भी मैं अब इस पर ऐसे ही कर दूँगी, मतलब ऐसे ही आ, बना के सेक लूँगी। करीब पाँच मिनट के लिए मैंने इनको लो फ्लेम पे सेका है। सेकने के लिए कोई तो उनको क्या करता है ना, एक आध मिनट के लिए सेकता है, फिर वो खाने में ना मज़ा सा नहीं आता है। अच्छे से ना चार पाँच मिनट के लिए सेक लीजिएगा। हल्की सी जो इसके ऊपर और नीचे परत होती है ना, जो वो हल्की हल्की सी क्रिस्पी सी हो जाती है और अंदर से बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं, तब खाने में ये पाव ना ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। चलिए पाव भी हमारे सेक के तैयार हो चुके हैं, सब्ज़ी भी हमारी बन के ये तैयार हो चुकी है। यकीन मानिए बहुत टेस्टी लगी है, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आई है। इसको मैंने बिल्कुल होटल या रेस्टोरेंट स्टाइल ही सर्व कर दिया है। ये हम थाली लेके आए थे, काफ़ी बड़े <laughs> साइज़ की थाली है, तो आज मैंने खाना इसी में ही सर्व कर दिया है। साथ में मैंने ये चटपटा मिक्स अचार रखा है, साथ में नींबू रख दिया, हरी मिर्च रख दिया, पाव रख दिया और अपनी सब्जी रख दी है। कढ़ाई पे आप ध्यान दीजिएगा, थाली में कितनी छोटी सी कढ़ाई लग रही है, देखने में ना बहुत प्यारी लग रही थी। मेरा तो मन कर रहा था इसको देखती ही जाऊँ मैं। तो चलिए ये थाली सबसे पहले मैंने अंदर पहुँचा दी है। छोटे ठाकुर जी को भोग लगा देते हैं, कहीं वो नाराज़ ना हो जाए। वैसे हम इस तरीके की चीज़ों का भोग लगाते नहीं हैं, पर पता नहीं क्यों मन सही नहीं मानता उनको दिखाए बिना। भाई मर्जी है उनकी, उनको खाना होगा खा लेंगे, नहीं खाना होगा ना खाएंगे, हमारा मन खुश हो जाएगा कि हाँ हमने भगवान जी को भी दिखा दिया है। राधे राधे दोस्तों, आपसे बाद में मिलती हूँ।